नमस्कार दोस्तों, अपन कर रहे थे टेट के एग्जाम में जो Psychology आती है उससे संबंधित तीस तीस महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों इससे पहले चार मैं वीडियो बना चुका हूँ, ये पांचवा वीडियो है। यदि वो चार आपने नहीं देखे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चन करवा रहा हूँ ये पीछे के एग्जाम में आए हुए हैं। जैसे आज करवा रहा हूँ वो उत्तर प्रदेश पात्रता परीक्षा यूपी टेट सताईस छः दो हज़ार तेरह को आया हुआ है ये पेपर, वही पेपर है, ठीक है। <clears throat> तो पहला क्वेश्चन चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, ये कथन निम्नलिखित में से किसका है? संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, यह कथन निम्नलिखित में से किसका है? तो दोस्तों पियाजे, वुडवर्थ, वेलेंटाइन, रोज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वुडवर्थ महोदय का ये कथन। नेक्स्ट है, शैक्षिक विकास में मूल्यांकन का क्या अर्थ है? छात्रों की प्रगति का आंकलन, कक्षा अभिलेखों का मूल्यांकन, कार्य निष्पादन का मूल्यांकन या ज्ञान क्षमता का मूल्यांकन। तो शैक्षिक विकास में मूल्यांकन का सीधा सा डी हो जाएगा इसका, ज्ञान क्षमता का मूल्यांकन। <clears throat> नेक्स्ट है तीन नंबर, पूर्वाग्रही किशोर किशोरी अपनी के प्रति कठोर होते हैं, समस्या के प्रति या जीवन शैली के प्रति या संप्रति के प्रति या वास्तविकता के प्रति। तो सीधा सा है, पूर्वाग्रही किशोर किशोरी अपनी समस्या के प्रति कठोर होते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा तीन का। चार नंबर है, संज्ञानात्मक विकास के चार चरणों जिनमें संवेदी पेशीय, पूर्व संक्रियात्मक, स्थूल संक्रियात्मक और औपचारिक संक्रियात्मक की पहचान की गई। यानी संज्ञानात्मक विकास का जो सिद्धांत दिया है जिसमें उन्होंने संवेदी पेशी अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, स्थूल संक्रियात्मक अवस्था और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था की पहचान की गई। तो ये जीन पियाजे ने सिद्धांत दिया था अपना, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। जीन पियाजे महोदय ने सिद्धांत दिया था विकास का, संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत। उसमें उन्होंने चार अवस्थाएं बताई थी, संवेदी पेशी अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, स्थूल संक्रियात्मक अवस्था और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। नेक्स्ट है, कौन से कौन से गुण अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के नहीं है? ऑप्शन ए है नियमित जीवन या संवेगात्मक परिपक्वता, बी है आत्मविश्वास सहनशीलता, सी है बहुत विनीत या स्वयं से सीमित, और डी है वास्तविकता की स्वीकृति, स्वयं मूल्यांकन की योग्यता। तो पांच का राइट आंसर हो जाएगा सी, बहुत विनीत एवं स्वयं से सीमित, ठीक है। ये मानसिक, अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के गुण नहीं है, बाकी सारे अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के गुण हैं। <coughs> छह नंबर है, अधिगम क्षमता निम्नलिखित में से किससे प्रभावित नहीं होती? अधिगम क्षमता निम्नलिखित में से किससे प्रभावित नहीं होती? आनुवंशिकता, वातावरण, प्रशिक्षण, शिक्षण या राष्ट्रीयता। तो सीधा सा राष्ट्रीयता से अधिगम क्षमता प्रभावित नहीं होती है। आनुवंशिकता, प्रशिक्षण और वातावरण इन तीनों से ही प्रभावित होती है। नेक्स्ट है सात नंबर, किस अधिगम मनोवैज्ञानिक ने बाल अधिगम विकास में पुरस्कार को महत्व नहीं दिया? किस अधिगम मनोवैज्ञानिक ने बाल अधिगम विकास में पुरस्कार को महत्व नहीं दिया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सात का डी, गुथरी ने नहीं दिया था। थारनडाइक, पावलो, स्किनर इन्होंने दिया था, गुथरी ने नहीं दिया था। नेक्स्ट है आठ नंबर, निम्नलिखित में से किस एक से शिशु के अधिगम को सहायता नहीं मिली? अनुकरण से, अभिप्रेरणा से, स्कूल का बस्ता से या पुरस्कार से? तो सीधा सही है, स्कूल के बस्ते से एक शिशु को अधिगम में क्या सहायता मिलेगी? नौ नंबर है, स्वकेंद्रित अवस्था होती है बालक के जन्म से दो वर्ष तक, तीन से छह वर्ष तक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वकेंद्रित अवस्था होती है बालक के तीन से छह वर्ष तक, ठीक है। नेक्स्ट है दस नंबर, माँ बाप के साये में बाहर निकल अपने साथी बालकों की संगत को पसंद करना संबंधित है। मतलब माँ बाप के साये में से बाहर निकलकर अपने साथी बालकों की संगत को पसंद करना संबंधित है। मतलब किस अवस्था में बालक ये चीज़ चाहता है? किशोरावस्था, पूर्व किशोरावस्था, उत्तर बाल्यावस्था या शेष अवस्था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पूर्व किशोरावस्था, ठीक है। ग्यारह नंबर है, सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम संबंधित है। सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम संबंधित है अभ्यास कार्य से, परिणाम की अपेक्षा से, प्रशंसा से, तत्परता से। तो ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा डी, तत्परता से। ग्यारह का हो जाएगा डी। सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम संबंधित है तो तत्परता से होगा। यदि यूँ मान के चलिए बालक को आप कक्षा में बिठा रखा है, यदि वो सीखने के लिए तैयार ही नहीं है तो आप सिखा नहीं सकते। तो सबसे पहले तत्परता जरूरी होती है, इसीलिए क्लास में अपन बालक के सामने कोई कहानी प्रस्तुत करते हैं या कोई प्रस्तावना प्रस्तुत करते हैं, जिससे बालक धीरे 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 अपन अपने कॉन्सेप्ट पर ले आते हैं जो अपन को पढ़ाना है, ठीक है। नेक्स्ट है बारह नंबर, मानसिक परिपक्वता की ऊंचाई को छूने के लिए प्रयत्न प्रयत्नरत रहना संबंधित है। किशोरावस्था से, प्रौढ़ावस्था से, पूर्व बाल्यावस्था से, उत्तर बाल्यावस्था से। मानसिक परिपक्वता की ऊंचाइयों को छूने के लिए प्रयत्नरत रहना संबंधित है, तो किशोरावस्था से ही है।
नेक्स्ट है, सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले कारक हैं अनुकरण, प्रशंसा एवं निंदा, प्रतियोगिता, ये सभी। तो सीधा सही राइट आंसर है ये सभी हो जाएगा, सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले कारक। नेक्स्ट है, बालकों के सीखने में प्रेरणा को किस रूप में उपयोगी माना जाता है? <clears throat> बालकों के सीखने में प्रेरणा को किस रूप में उपयोगी माना जाता है? बालक की व्यक्तिगत व्यक्तिगता का आदर, पुरस्कार एवं दंड, प्रशंसा एवं भर्त्सना, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट है, कक्षा में विद्यार्थियों को अधिगम के लिए प्रेरित करने हेतु किस युक्ति का अनुप्रयोग आप नहीं करते? छात्रों में स्वस्थ प्रतिस्पर्धा स्थापित करना, उन्हें आत्मगौरव की अनुभूति कराना, उनकी अत्यंत प्रशंसा करना, गतिविधि आधारित शिक्षण अधिगम विधियों का अनुप्रयोग करना। तो सीधी सी है, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, उनकी अत्यधिक प्रशंसा करना। तो अत्यधिक प्रशंसा करना ये गलत है। छात्रों में स्वस्थ प्रतिस्पर्धा स्थापित कर सकते हैं, उन्हें आत्मगौरव की अनुभूति करवा सकते हैं, गतिविधि आधारित शिक्षण अधिगम विधियों का अनुप्रयोग कर सकते हैं, जैसे अंताक्षरी करवा दी ऐसे। नेक्स्ट है सोलह नंबर, बुद्धि एवं सृजनात्मकता में किस प्रकार का सहसंबंध पाया जाता है? धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य, ये सभी। तो बुद्धि एवं सृजनात्मकता में सीधी सी बात है, धनात्मक सहसंबंध पाया जाता है। नेक्स्ट है, कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए सर्वाधिक प्रभावशाली उपाय क्या है? तो सीधा सा इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, शिक्षण को रोचक एवं व्यवहारिक बनाना। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं अठारह नंबर, शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप होते हैं मूल प्रवृत्तात्मक, संरक्षित या संज्ञानात्मक या संवेगात्मक। तो शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप संज्ञानात्मक होते हैं, ठीक है, संज्ञान पर आधारित होते हैं, सॉरी मूल प्रवृत्ति पर आधारित होते हैं। शैशवावस्था में बच्चे के क्रियाकलाप है वो मूल प्रवृत्ति पर आधारित होते हैं, याद रखना, मूल प्रवृत्ति पर आधारित होते हैं शैशवावस्था में। मूल प्रवृत्तियां मैकडूगल महोदय ने बताई है, चौदह प्रकार की मूल प्रवृत्तियां बताई है, चौदह प्रकार से उससे जुड़े हुए संवेग है। मानकर चलिए बालक को भूख लग गई, भूख एक मूल प्रवृत्ति है और भूख लग गई तो वो क्या करेगा, रोएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, जिन बालकों में समेकित शिक्षा दी जाती है उसके शिक्षकों को किस क्षेत्र विशेष में प्रशिक्षण प्रशिक्षित करना चाहिए?
तो ये हो जाएगा विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की पहचान एवं शिक्षण। नेक्स्ट है बीस नंबर, निम्नलिखित में से किस समूह के बच्चों को समायोजन की समस्या होती है? औसत बुद्धि के बच्चों को, ग्रामीण बच्चों को, अध्ययनशील बच्चों को, कुशाग्र बुद्धि के बच्चों को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कुशाग्र बुद्धि के बच्चों को समूह के बच्चों के साथ समायोजन की समस्या होती है। नेक्स्ट है, किसी शिक्षक को यदि यह लगता है कि उसका एक विद्यार्थी जो पहले विषय वस्तु को भली प्रकार सीख रहा है उसमें स्थिरता आ गई है, शिक्षक को इसे सीखने की प्रक्रिया की स्वाभाविक स्थिति मानना चाहिए या विषय जो स्पष्टता से पढ़ाना चाहिए या विद्यार्थी को प्रेरित करना चाहिए, उपचारात्मक शिक्षण करना चाहिए। तो सीधा सा ये हो जाएगा सीखने की प्रक्रिया की स्वाभाविक स्थिति मानना चाहिए, क्योंकि सीखने की स्वाभाविक स्थिति है। नेक्स्ट है बाईस नंबर, अपनी कक्षा के एक विद्यार्थी की मूल प्रवृत्ति को यदि शिक्षक बदलना चाहता है तो उसे क्या करना चाहिए? तो इसका सीधा सा मैं डायरेक्ट आपको आंसर बता देता हूँ, उसके समूह के सभी सदस्यों की प्रवृत्ति बदलनी होगी, सी हो जाएगा। तेईस नंबर है, विकास का वही संबंध परिपक्वता से है जो उद्दीपन का से है, परिवर्तन से, प्रतिक्रिया से या प्रयास से या परिणाम से। तो तेईस का बी हो जाएगा प्रतिक्रिया से, ठीक है। विकास का संबंध परिपक्वता से वही है जो कि उद्दीपन का प्रतिक्रिया से है, ठीक है। चौबीस का देखते हैं, पियाजे मुख्यतः के क्षेत्र के योगदान के लिए जाना जाते हैं। तो पियाजे है, उन्होंने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था, तो ज्ञानात्मक विकास के लिए जाने जाते हैं जीन पियाजे हैं वो। जब कभी दो या दो से अधिक व्यक्ति एक साथ मिलते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं तो वे एक सामाजिक समूह का निर्माण करते हैं। ये कथन किसका है? ये मतलब कथन है कैसा है? ये है क्वेश्चन। जब जब कभी दो या दो से अधिक व्यक्ति एक साथ मिलते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं तो वे एक सामाजिक समूह का निर्माण करते हैं। यह कथन सत्य है, असत्य है या आंशिक रूप से सत्य है या कदाचित सत्य है? तो 25 का राइट आंसर हो जाएगा बी, सत्य है बिल्कुल। 26 है, शिक्षण प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका भली प्रकार से ध्यान रखना चाहिए? तो विद्यार्थियों की सक्रिय सहभागिता का ध्यान रखना चाहिए, ये हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित व्यक्तियों में से कौन अपने बच्चे बच्चों को आंतरिक प्रेरणा दे रहा है?
तो डी हो जाएगा, विज्ञान विषयों में सर्वोच्च अंक पाने पर राकेश कुमार अपने पुत्र की प्रशंसा करते हैं। ठीक है, ये ऑप्शन आप पढ़ लेना आराम से स्क्रीनशॉट लेकर के। नेक्स्ट है, बच्चों के सामाजिक विकास में का विशेष महत्व है, मतलब किसका विशेष महत्व है? तो खेल का सर्वाधिक महत्व है बालक के सामाजिक विकास में। नेक्स्ट है, भाटिया बैटरी का प्रयोग निम्न में से किस किसके परीक्षण हेतु किया जाता है? भाटिया बैटरी तो बुद्धि से संबंधित है भाटिया बैटरी। नेक्स्ट है, कोलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत निम्न में से किससे संबंधित है? तो सीधा ये नैतिक विकास से संबंधित है। तो नेक्स्ट दोस्तों छठा वीडियो कल बनाऊंगा मैं, जरूर देखना। और इससे पहले के चार यदि आपने नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप देख लेना। धन्यवाद।